प्रुदेश में बिजली करेक्शन से महरूम पशू चिकित्सा संस्थान जल्द ही बिजली से रोशन होंगे अकेले जैपोर डुसकॉम क्षेत्र में अधीन संच्रालित करी 1500 से अधिक पशू चिकित्सा संस्थानों को एक महीने में डिमांट नोटिस जारी होंगे अधिकारी कर्मचारे इस बात को उठा चुके हैं जिनकी पेडा सूबे के मुखेमंतरी अशोग गहलोत ने समझे हाली में जारी बजट में सीएम गहलोत ने सभी पशू चिकित्सा संस्थानों में बिजली करेक्शन देने की घोशना की इसके बाद दोनों की सरकारी एजन्सिया सकरी हुए है पशुपालन निदेश्वारे की निदेशक डॉक्टर भवारी सिंग राठाओर ने चिकित्सा संस्थानों की सूझी जैपुर डिसकॉम के प्रबन निदेशक आर एन कुमावत को भेजी है जारी करने के निदेश मैंने दे दिये संबंदित मुख्य वियंताओं को और जैपुर जोन की मुख्य विंता को नोडवलोपिसर पनाके इस काम के लिए अधिक्रत किया है कि इन कनेक्शन्स को जल्दी जदी कराए जैपुर डिसकॉम में बिजली से महरूम पशुच गिस्सास अंस्थानों की बात करें तो जैपुर 384, दोसा 149, अलवर 133, भरतपुर 252, सवाई मादुपुर 45, धॉलपुर 51, करॉली 123, कोटा 60, 1218, बूंदी 37, टॉंक 100, जालावार 95 पशुपालन निदेश्वाले के इस प्रस्ताव के बाद दिसकॉम प्रसाशन भी आक्टिव बोर्ड में है, पशुच गित्सा सलस्थानों में कनेक्शन जारी करने के लिए ना सिर्फ नोडल अधिकारी नियुक्त किया है, बलकि सभी फील्ड अधिकारियों को भी निर्द पशुच गित्सा सलस्थानों में सेवाओ का विस्तार होगा, इसके साथ ही कार्मिकों को गर्मी से भी निजात मिलेगी, ऐसे में उमीद है कि कागजों में दिखाई देने वाली सक्रेता का फील्ड में क्रियानवन भी जल से जल्द होगा, फर्स इडिया नियूस के लिए विकास शर्मा की रिपॉर्ट